sharda sadan के संस्थापक की लिखी हुई एक पंक्ति मेरे को याद आती है कि नामावर का मतलब आप समझते होंगे, नामावर का मतलब होता है डाकिया। उन्होंने लिखा कि नामावर खत लेकर बहुत घूमा मगर ढूंढ ही लेगा मेरा घर, गलत है उसका कयास। और इसी पंक्ति को साकार करता हुआ ये बच्चा आज हमें बड़े कयासों के बाद मिला है, बड़े लंबे अरसे के बाद मिला है और इसको इसके घर तक पहुंचने में भी हमें काफ़ी समय लगा और नीम का थाना को क्रॉस करके हम एक थोई ग्राम में हम चमचमाते सितारे के पास आज पहुँचे हैं। sharda sadan को बेहतरीन परीक्षा परिणाम देने के लिए इस बच्चे का साधुवाद, धन्यवाद। और जिसने अपने sharda sadan के रिकॉर्ड जो थे वो सारे ध्वस्त कर दिए और छियानवे पॉइंट पचास प्रतिशत अंक प्राप्त करके इसने अपनी कक्षा में पहला स्थान प्राप्त किया। इसी ने नहीं, इसी क्लास के और भी बच्चों ने, जैसे मैं ये कह दूं कि अट्ठाईस बच्चों में से लगभग इक्कीस बच्चों ने पिचहत्तर प्रतिशत से ऊपर अंक प्राप्त किए। अब हम बात करेंगे Ankit Meena से कि उनका sharda sadan के संदर्भ में और किस जरिए उन्होंने जो है इस सफलता का जो मुकाम हासिल किया है। तो पहले तो अंकित आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you sir.
मैं ये पूछना चाहूँगा कि इस सफलता के पीछे क्या राज है? जैसे अभी पता लगा हमारे को यहाँ आने के बाद कि चार भाई थे, चारों ही टेंथ क्लास में थे और सबसे जो उच्चतम परिणाम हासिल किया वो अंकित ने हासिल किया। तो इस कंपटीशन के दौर में कैसा महसूस किया आपने पूरे वर्ष?
सर बहुत अच्छा महसूस हो रहा है।
और जो कंपटीशन आपके बीच में रहा चारों भाइयों में, सबसे ऊंचा स्थान आपने प्राप्त किया, तो इसके पीछे क्या राज रहा पूरे वर्ष?
तो सर वो टीचर को पढ़ाने के बाद हमने घर पे जाके भी एक्स्ट्रा क्लास के रूप में छः सात या छः या सात घंटे स्टडी की, हर सब्जेक्ट को रोज़ पढ़ा, इस ये परिणाम निकला।
ये कह रहा है कि भाई सेल्फ स्टडी भी ज़रूरी है, विद्यालय में टीचर्स तो खैर अच्छी मेहनत करते ही हैं, उसके साथ साथ बच्चे ने भी खूब मेहनत की है और पूरा परिवार जो है आ, आज इस मुकाम को हासिल करने के बाद बड़ा खुश महसूस कर रहा है। तो स्कूल के बारे में क्या कहेंगे अंकित आप?
स्कूल सर हमारी नीम का थाना में सर्वश्रेष्ठ स्कूल है। इसके स्टाफ भी बहुत अच्छे हैं, जिन्होंने हमें अपने टीचर के रूप में नहीं, एक परिवार का मेंबर समझ के बहुत अच्छा पढ़ाया।
और बेस्ट टीचर कौन रहा कक्षा दस में जिसने जिसके साथ खासा लगाव रहा और उन जिन्होंने पूरे वर्ष आपको मोटिवेट रखा इस चीज़ के लिए?
सर ये क्रेडिट मैं सर श्रीकांत जी सर को देना चाहूँगा कि उन्होंने अपने मतलब ऐसा कहा कि आप मुझे अपने टीचर के रूप में नहीं, एक भाई या फिर बड़ा भाई देख के बहुत सारी बात शेयर कर सकते हैं।
तो ये आप ये कह सकते हैं कि एक मनोवैज्ञानिक रूप से किसी बच्चे को अगर ट्रीट किया जाए कि उसको ये डरा कर के नहीं कि आप एक अध्यापक के तौर पर उसके साथ हैं, उसके साथ इस तौर पर खड़े हों कि आप उसके विद्यार्थी मित्र हैं, तो वो और भी अच्छा कर सकता है और भी बेहतर कर सकता है। और इस परिणाम को।
मैं ये कह दूं कि ये चीज़ें सिखाने में हमारे को सबसे ज़्यादा सहयोग जो किया मनोहर जी सर ने किया, जो हमारे बीएड जो टीचर्स ट्रेनिंग कॉलेज जो चलता है उसके प्रिंसिपल सर हैं और मनोवैज्ञानिक तौर पे टीचर्स के साथ में बहुत अच्छा उनका सामंजस्य है। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। आप एक बार कैमरा दिखाइए। अंकित के माता पिता और विद्यालय स्टाफ जो है वो आज हमारे साथ मौजूद है।